हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम class 12th के हिंदी के महत्वपूर्ण objective क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि खारा का विलोम शब्द क्या होता है, खोटा, लेटा, परा या बैठा। तो आंसर आप जरूर टाइप करते चलिएगा दोस्तों कि खारा का विलोम शब्द क्या होता है। तो खारा का खोटा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग साधारण भाषा में भी बोलते हैं खारा खोटा सुना देना, तो खारा का खोटा हो जाएगा, याद रखिएगा। और ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना कौन सी है? उर्वशी, कुरुक्षेत्र, रेणुका और डी है कोई नहीं। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित जो रचना है दोस्तों वह उर्वशी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और समाज का विशेषण क्या होगा? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों कि समाज का विशेषण क्या होता है। तो समाज का सामाजिक हो जाएगा। तो सामाजिक यहाँ पे किस ऑप्शन में दिया गया है पूर्णतः, तो ये ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा, सामाजिक हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों। ये लास्ट रिवीजन है। तो विद्यालय का विशेषण क्या होगा? विशेषण नहीं, यहाँ पे संधि विच्छेद क्या होगा? तो विद्या जोर आलय, तो विद्या जोर आलय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा, विद्या जोर आलय। B is the right answer for this question. यहाँ पे विद्यालय का संधि विच्छेद पूछना चाहिए, लिखना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो घुटने टेकना मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा हार मानना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि संपूर्ण क्रांति के रचनाकार कौन है? तो संपूर्ण क्रांति के जो रचनाकार हैं जयप्रकाश नारायण जी हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी जो है वह सही आंसर हो जाएगा। और जे कृष्णमूर्ति के जो के द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह शिक्षा पाठ लिखा गया था, याद रखेगा। और भगत सिंह के द्वारा तो जानते ही हैं एक लेख और एक पत्र लिखा गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और उदंड का विलोम शब्द क्या होता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि उदंड का विलोम शब्द क्या होता है, तो ये बिनो विनर्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है, तो यह कर्म प्रधान है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आंसर जरूर टाइप करते चलिएगा। सेशन अच्छी लग रही है तो इसे जरूर लाइक कीजिएगा और इसे जरूर शेयर कर दीजिए दोस्तों। एक आदमी अगर एक के पास भी शेयर करता है तो बहुत ही अच्छा होगा, तो एक बार जरूर शेयर करने का प्रयास भी कीजिएगा दोस्तों। और बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो बातचीत से रिलेटेड ही इनका नाम है, बस है तो बस है बालकृष्ण भट्ट। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और नामवर सिंह के द्वारा जो पाठ लिखा गया था दोस्तों वह पाठ लिखा था प्रगीत और समाज। और उदय प्रकाश के तो जानते ही हैं कि तिरिश पाठ के लेखक हैं और जे कृष्णमूर्ति शिक्षा पाठ लिखे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
और यहाँ पे आनंदित में कौन सा प्रत्यय, हम लोग जानते हैं कि प्रत्यय में अंतिम पद प्रधान होता है, तो आनंद यह एक प्रकार का शब्द होता है आनंद, इसमें ई हर्षई से ई हो जाएगा और तो, तो ई तुर उपसर्ग है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा, ई उपसर्ग, ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि तुलसीदास के दीक्षा गुरु थे, तो तुलसीदास के जो दीक्षा गुरु थे दोस्तों वह थे नरहरिदास। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही है इसे जरूर लाइक कीजिएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फौजी वहाँ लड़ने के लिए है, वे भाग नहीं सकते हैं, जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है। उपरोक्त उदाहरण किस पाठ से लिया गया है? तो ये तो ये पढ़ते हैं तो जरूर मालूम चल गया होगा कि ये किस पाठ से उद्धृत है, यानी किस पाठ से लिया गया है, तो सिपाही की माँ। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और सिपाही के माँ के जो लेखक हैं वह मोहन राकेश जी है, याद रखिएगा। और यहाँ पे प्रश्न आपके सामने है कि आजकल कौन सा समास है, तो आजकल जो दोस्तों होता है वह समास हो जाएगा द्वंद्व समास, क्योंकि दोनों पद इसमें प्रधान है, आज भी प्रधान है और कल भी प्रधान है। जैसे माता भी पिता, दाल भात, भाई बहन, ये सभी द्वंद्व समास के उदाहरण होते हैं। अव्ययीभाव में यथाशक्ति महत्वपूर्ण इसका उदाहरण होता है, याद रखिएगा। और सूर सागर के कवि कौन है, तो इनके नाम से ही है सूरदास। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे पंद्रह प्र-, प्रश्न आप देखेंगे पंचवटी, तो पंचवटी पांच वट वृक्षों का समूह, तो पंचवटी इसका पहला पद क्या है, संख्यावाचक यानी कि पाँच है, तो पाँच ये द्विगु समास में इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि द्विगु समास में क्या होता है कि इसमें पहला पद संख्यावाचक हो, जैसे चौराहा, तो चौराहा में पहला पद क्या है, इसमें चार है, और पंचवटी में क्या है, पहला पद इसमें पाँच है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और खून पसीना एक करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों कि खून पसीना एक करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है, उद युद्ध करना, बहुत परिश्रम करना, बहुत क्रोधित करना, उल्टा काम करना। तो खून पसीना एक करना मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा बहुत परिश्रम करना, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। मलयज्ञ की रचना नहीं, यहाँ पे बताना है कि कौन सी रचना मलयज्ञ की नहीं है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये सभी है, तो ऑप्शन में जो डी है वह राइट आंसर, इनमें से कोई नहीं। उपवास में कौन सा उपसर्ग है, तो ये प्रश्न देखते ही आप दे दिए होंगे आंसर कि उपसर्ग में पहला पद प्रधान होता है और प्रत्यय में अंतिम पद, तो उपवास, वास तो ये स्थान, जैसे वास स्थान हो जाएगा, वास तो एक शब्द होता है लेकिन यहाँ पे उप उपसर्ग लगा है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए है और राइट आंसर हो जाएगा, A is the right answer for this question दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि सकार का विलोम शब्द क्या होता है, तो सकार का जाहिर सी बात है निराकार होगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है और राइट आंसर हो जाएगा सकार का निराकार। हाथ पैर कौन सा समास है? हम जानते हैं कि दोनों पद जिसमें प्रधान होता है वह द्वंद्व समास के साथ जाता है आंसर। तो हाथ पैर, हाथ भी प्रथम पद प्रधान है और द्वितीय पद भी प्रधान होता है, तो ये द्वंद्व के साथ राइट आंसर चला जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे कामचोर कौन सा समास है? कामचोर। तो कामचोर जो यहाँ पे समास जो इसमें लगा है वह तत्पुरुष समास हो जाएगा दोस्तों। ये बहुव्रीहि समास में बात नहीं किए थे तो इसमें हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा। बहुव्रीहि समास में क्या होता है दोस्तों कि इसमें अलग से एक अन्य पद प्रधान होता है, जैसे गाजानंद। तो गाजानंद तो ये शब्द हो गया, और गाजानंद हम लोग किसे कहते हैं? तो हम लोग गणेश को गाजानंद बोलते हैं। तो इसमें अलग से एक प्रधान पद हो गया, जैसे त्रिलोकी, त्रिलोकी के हम लोग शंकर के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और आत्मा का विशेषण क्या होगा? तो आत्मा का जो विशेषण हो जाएगा दोस्तों वह आत्मीय हो जाएगा, आत्मीय। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा, आत्मा का आत्मीय। आंसर जरूर टाइप करते चलिएगा। और नयन का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो नयन ये तो अयादि संधि का उदाहरण होता है, तो ने जोड़ ऑन, ने जोड़ ऑन देखेंगे किस ऑप्शन में ने जोड़ ऑन, तो ये ऑप्शन नंबर ए में है, जो कि सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जिसने गुरु से दीक्षा ली हो एक शब्द में क्या कहा जाता है? तो जिसने गुरु से दीक्षा ली हो उसे एक शब्द में दोस्तों क्या कहते हैं? तो उम्मीद करते हैं आप भी आंसर दे दिए होंगे कि दीक्षित, जो बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और निंदा का विलोम शब्द क्या होता है? तो निंदा का जाहिर सी बात है स्तुति करना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है, ए सॉरी ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि हार जीत कविता किस कविता संग्रह से ली गई है? तो हार जीत कविता जो है दोस्तों उम्मीद करते हैं आप आंसर भी दे दिए होंगे, यह कहीं नहीं वहीं से यह ली गई है हार जीत कविता। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और लंबोदर में कौन सा समास है? हम बहुत पहले ही आपको डिस्कस किए थे कि अलग से कोई पद प्रधान होता है, ये बहुव्रीहि समास हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और लंबोदर हम लोग गणेश को बोलते हैं, याद रखेगा। और गजानंद भी गणेश को बोलते हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और निम्नलिखित में उदाहरण किस पाठ से लिया गया? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये क्वेश्चन थोड़ा गलत है, ठीक, तो इसको हटा देते हैं। यहाँ पे कोई देना चाहिए था ना कि कुछ कुछ यहाँ पे होना चाहिए, तो यहाँ पे प्रश्न था कि निम्नलिखित किस पाठ से लिया गया, तो ये प्रश्न थोड़ा सा गलत है, इसको हटा देते हैं। और धरती का विलोम शब्द क्या होता है? तो धरती का जो विलोम शब्द हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आकाश हो जाएगा, आकाश। और निश्चय का, निश्चय यह एक प्रकार का विसर्ग संधि है, तो विसर्ग संधि देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो निह जोड़ चय, निह जोड़ चय यानी कि निश्चय, ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। उद्घाटन, उद्घाटन का सही संधि विच्छेद क्या होता है? उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि उद्घाटन का सही संधि विच्छेद क्या होता है, तो उत जोड़ घाटन, तो यहाँ पे देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। उत जोड़ घाटन तो में हलंत रहेगा दोस्तों, याद रखिएगा। और जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो जन जन के चेहरा एक शीर्षक कविता कवि जो है वह गजानन माधव मुक्तिबोध जी हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें ज्ञानेंद्र पति जी के बारे में, तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था गांव का घर और नामवर सिंह के तो जानते ही हैं। इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह प्रगीत और समाज और अशोक वाजपेयी हारजीत पाठ लिखे हैं। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि भूषण किस काल के कवि माने जाते हैं, रीतिकाल, आधुनिक काल, भक्ति काल या आदिकाल। तो भूषण जी जो थे दोस्तों यह रीतिकाल के कवि माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और देवता का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देवता का यहाँ पर्यायवाची शब्द पूछा है दोस्तों, तो देवता का देव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हों तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप subjective क्वेश्चंस नहीं देखे हैं हिंदी लास्ट वीडियो तो उसे आप जरूर देखने का प्रयास कीजिएगा, वहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस लड़ने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, जैसे आप टिपेंगे तो वहाँ पर लिखा रहेगा hindi vvi subjective questions, तो उसे आप देख सकते हैं बोर्ड एग्जाम से पहले दोस्तों। एक भी प्रश्नोत्तर उससे बाहर एक भी प्रश्नोत्तर नहीं पूछा जाएगा। आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो बहुत क्रोधित होना, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि अक्ल का अंधा मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अक्ल का आंधा मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों या मूर्ख मूर्ख होना। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और तुलसीदास किस काल के कवि हैं? तो तुलसीदास किस काल के कवि हैं यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे जो भक्ति काल है वह राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जगन्नाथ, तो जगत जोड़नाथ तो में हलंत रहेगा, तो देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो जगत जोड़नाथ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रश्न को कि वैध का विलोम शब्द क्या होता है? तो वैध का जाहिर सी बात है विलोम शब्द हो जाएगा उनचालीस का, यह हो जाएगा अवैध। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और ज्ञात का विलोम शब्द क्या होता है? तो ज्ञात, ज्ञात का अज्ञात हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस शिद्दत से अंत तक जो बने रहिएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कड़बक कहानी किसकी रचना है? तो कड़बक जो कहानी है, कड़बक किनकी रचना है? तो यह जो हो जाएगा दोस्तों इकतालीस का, यह हो जाएगा मलिक मोहम्मद जायसी जी का हो जाएगा कड़बक, याद रखिएगा। और इन इनका द्वारा जो एक बुक लिखा गया था वह पद्मावत, मलिक मोहम्मद जायसी की खतरनाक अच्छा सवाल है, ये बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि पद्मावत किनकी रचना है, तो मलिक मोहम्मद जायसी जी का। और गांव का घर शीर्षक कविता किस कविता संग्रह की है? तो गांव का घर शीर्षक कविता किस कविता संग्रह की है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आगे होगा। तो यह है संशयात्मा, ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और रोज कहानी के कहानीकार कौन है? तो रोज कहानी के जो कहानीकार हैं वह अज्ञेय जी हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और बालकृष्ण के बारे में बात करें, बालकृष्ण भट्ट, तो ये बातचीत के लेखक है। और मलया हंसते हुए मेरा अकेलापन और मोहा राकेश, मोहा राकेश के जो सिपाही की माँ पाठ लिखा गया है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो पृथ्वी का जो पर्यायवाची शब्द हो जाएगा दोस्तों यह होता है भूमि। इसका सही आंसर हो जाएगा पृथ्वी का भूमि हो जाएगा। और अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? चापलूसी करना, अपना काम निकालना, मूर्ख बनाना या चालाकी करना। तो अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों यह होता है अपना काम निकालना। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और रघुवीर सहाय का जन्म स्थान कहाँ है? आगरा, मेरठ, लखनऊ, प्रयास, तो यानी कि प्रयागराज। तो यहाँ पे रघुवीर सहाय के जो जन्म स्थान है दोस्तों वह है लखनऊ, उत्तर प्रदेश। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और मालती के पति का नाम क्या था? तो मान-, मालती के जो पति थे उनका नाम था महेश्वर था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि रंगून कहाँ स्थित है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों कि रंगून कहाँ स्थित है? नेपाल, वर्मा, चीन और जापान। तो रंगून जो स्थित है दोस्तों यह वर्मा में स्थित है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और उसने कहा था कहानी के नायक कौन है? तो उसने कहा था कहानी के जो नायक हैं वह लहना सिंह है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और भारत का विशेषण क्या होता है? तो भारत का जाहिर सी बात है भा-, भा-, सॉरी भारतीय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। भारत का विशेषण भारतीय हो जाएगा दोस्तों। तो इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर इस सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.